नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है electrical CLUB में। दोस्तों, जो भी कैंडिडेट uppcl से रिलेटेड हैं, जो भी uppcl का फॉर्म वगैरह फिलअप करते रहते हैं, जेई का, एई का, tg2 का, तो वो कैंडिडेट इस वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखें, क्योंकि उनके लिए काफ़ी सारी जानकारी इस वीडियो में है। तो आप लोग को सबसे पहले मैं ये बताऊंगा कि आप लोग का tg2 की जो vacancy आने वाली थी, जैसा कि हाल ही में मैंने पिछली वीडियो कुछ दिन पहले मैंने बनाया था कि आप लोग की uppcl tg2 की vacancy जो है बहुत जल्द निकलने वाली है। हालांकि निकली भी थी लेकिन उन्हें डिले कर दिया गया है। उसका कारण क्या है तो आप स्क्रीन पर एक नोटिस देख रहे हैं। इस नोटिस के कारण ही आप लोग की vacancy अभी रुकी पड़ी है। आप लोग की कब तक vacancy निकलेगी, क्या है, आप लोग का पूरा मामला इसमें बताने वाले हैं। इसके बाद आप लोग का uppcl AE की कब निकलेगी, इसके अलावा uppcl je की जो एक और रिलेटेड vacancy निकली है वो, वो भी आप लोग को बताऊँगा। तो चलिए वीडियो को पहले यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं, बात कर लेते हैं tg2 vacancy के बारे में। तो यहाँ पर आप लोग पढ़िएगा, विद्युत सेवा आयोग द्वारा निर्मित विज्ञापन, ये आप लोग का विज्ञापन नंबर दिया गया है के विरुद्ध सीधी भर्ती के माध्यम चयनित किए गए। ये आप लोग का जो uppcl tg2 का एग्ज़ाम पिछली बार जो हुआ था, यानी कि आप लोग के जो 2022 में vacancy आई है, इसके पहले 2020 में आई थी, तो उसी 2020 का ये आप लोग का पूरा मामला है। चयनित किए गए टेक्नीशियन ग्रेड 2 के वह अभ्यर्थी जिनकी सेवाएं माननीय उच्च न्यायालय इलाहाबाद में आयोजित याचिका संख्या इतने इतने पर आ, के विरुद्ध माननीय उच्च न्यायालय इलाहाबाद के एक एकल पीठ निर्णय दिनांक 7/10/2017 के अनुपालन में समाप्त कर दी गई थी एवं जो प्रतियोगिता हेतु निर्धारित अधिकतम आयु सीमा की पार को पार कर चुके हैं को उनको अधिकतम आयु सीमा में आवश्यक छूट प्रदान करते हुए इस विज्ञापन के अंतर्गत बतौर अभ्यर्थी प्रतिभाग लेने के लिए एक अंतिम अवसर दिया जाता है। आयु सीमा में प्रदान की गई शिथिलता केवल इसी विज्ञापन के मात्र विज्ञापन में मात्र एक ही बार अनुमान्य होगी तथा चयन का आधार विनियम विनियमावली के अनुसार नियत श्रेष्ठता होगी। तो दोस्तों, इसमें ये बताया गया है कि जो पिछली बार यहाँ पर कैंडिडेट ने फॉर्म फिलअप किया था, उन्होंने अपने जो फॉर्म डॉक्यूमेंट हैं, अपनी एज है, वो सब छुपा ली थी, गलत फॉर्म वहाँ पर जमा किए गए थे। जब उच्च न्यायालय ने सब कुछ यहाँ पर जो एज रिलैक्सेशन छूट मिलती है, सारा कुछ जब उसके रूल बताया तो उन्होंने अपनी गलती मानी और उनको जॉब से निकाल दिया गया था। तो उन्होंने उनका कहना ये था कि हमें फिर से भर्ती किया जाए, फिर से vacancy जो है हमारे फिर से एग्ज़ाम लिया जाए। तो उसी के मामले में यहाँ पर चलिए हम आप लोग को लिखे के माध्यम से समझा देते हैं। uppcl tg2 की vacancy लेट होने का मुख्य वजह फर्जी सर्टिफिकेट लगा के सिलेक्ट हुए कैंडिडेट हैं, जिनको uppcl ने जॉब से हटा दिया था। उसके बाद वो कोर्ट गए तो 2020 tg2 tg2 में इन्हें आयु की छूट देते हुए इन्हें अंतिम मौका दिया गया था एग्ज़ाम देने का। अब ये फिर से मांग रहे हैं कि हमें जॉब पर रखें या फिर एक बार फिर से एग्ज़ाम देने दिया जाए। नोटिफिकेशन बन गया है, इनका मामला समाप्त होते ही नोटिफिकेशन आउट हो जाएगा। यानी कि 2022 में जो vacancy आने वाली है tg2 की, वो उसकी उसकी नोटिफिकेशन आपकी जल्द देखने को मिलेगी जब ये मामला आप लोग का शांत हो गया है। हालांकि यहाँ पर आपने यूपीपीसीएल के जो यहाँ पर आप लोग नोटिफि ये देख रहे हैं नोटिस, तो ये यहाँ पर एग्ज़ाम देने की बात यूपीपीसीएल ने या फिर कोर्ट ने एज रिलैक्सेशन के माध्यम से छूट दे दी है। तो आप लोग की बहुत ही जल्द अब vacancy देखने को मिल जाएगी। और इसके अलावा बात करें tg2 की vacancy और आप लोग की uppcl A की vacancy, इसी आप लोग को ये जून या फिर जुलाई में देखने को मिल जाएंगी। तो अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिएगा। ये आप लोग को बिल्कुल एकदम सॉलिड न्यूज़ आप लोग को दे रहे हैं कि आप लोग को vacancy ये दोनों बहुत जल्द आने वाली है। अभी आप लोग की जो 2 जून की निकली है पर्सनल ऑफिसर की, इसका फॉर्म जो है भरना स्टार्ट हो गया है, अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कंपटीशन काफ़ी कम रहेगा क्योंकि vacancy केवल 5 हैं। तो जो स्टूडेंट यह सोचेंगे कि vacancy काफ़ी कम है, सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, तो वो लोग घर पर ही बैठे रहेंगे। तो यहाँ पर अब बात कर लेते हैं हम लोग, हरियाणा सरकार ने यहाँ पर काफ़ी सारी यूपी सॉरी यहाँ पर जेई की vacancy निकाली है, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और सिविल के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं बाईस बाईस हज़ार नौ सौ पद के लिए यहाँ पर हरियाणा सरकार ने vacancy निकाली है। लेकिन आप लोग को ये सी सी ई टी के तहत आप लोग को जैसे यहाँ पर भर्ती के लिए सी ई टी ज़रूरी योग्यता, सी ई टी के माध्यम से आप लोगों को ये फॉर्म भर सकते हैं। और इसमें आप लोग का इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल के यदि आप छात्र हैं तो अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें काफ़ी सारी vacancy हैं और नोटिफिकेशन इसका ऑफिशियल जैसे ही आएगा आप लोगों तक पहुंच जाएगा वीडियो के माध्यम से। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। और दोस्तों ये वीडियो पसंद आई है तो ये वीडियो पसंद आई तो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। और जिन्होंने चैनल को नहीं ज्वाइन किया है टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, लिंक उन लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन पे है। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।